Hello everyone, welcome to my channel wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, अब अपनी story cruel mafiya and cute Omega का नेक्स्ट पार्ट शुरू करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए स्टोरी की स्टार्टिंग करते हैं। तो स्टोरी के लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जहाँ एनसी चैन और जियांग चिंग भी सबके सामने ये कहते हैं कि वो भी शादी करना चाहते हैं, जिस पर सभी खुश हो जाते हैं और फाइनली उन दोनों की भी शादी फिक्स हो जाती है। वहीं शुयांग और वेनिंग वांगजी पर थोड़ा गुस्सा होने का नाटक करते हैं क्योंकि वांगजी ने उन्हें नहीं बताया था कि उसकी शादी हो रही है। वहीं अब हम वेनरुआन के यहाँ देखते हैं। वेनरुआन के सामने एक पर्सन खड़ा हुआ था। तभी वो वेनरुआन से कहता है, सर मुझे पता चल गया है कि जियांग मेंशन में क्या हो रहा है। वेनरुआन कहता है, बताओ आखिर उनके यहाँ क्या हो रहा है। तभी वो पर्सन कहता है, सर जियांग फेमियान के बेटे ओमेगा बेटे जियांग चेंग की शादी लैन कुरेन के बेटे हाई लैन चैन के साथ हो रही है। वैनरुआन कहता है, क्या तुम पागल हो? तभी वो कहता है, बिल्कुल नहीं सर, मैं सच कह रहा हूँ, ये सच है। वैनरुआन कहता है, अच्छा तो वो अपनी अपनी दोस्ती को रिश्तेदारी का नाम देने जा रहे हैं, पर मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। वो अपने हाथों की मुट्ठियां बीच लेता है और कहता है, कुछ भी करो लेकिन ये शादी नहीं होनी चाहिए। अब वक्त आ गया है मुझे उन्हें एक बहुत बड़ा झटका देने का। तभी वो पर्सन कहता है, सर आप क्या करना चाहते हैं? तभी वैनरुआन कहता है, जाओ और उस ओमेगा को किडनैप कर लो, जिससे उस पर्सन की आंखें बड़ी हो जाती हैं और कहता है, सर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, अगर वांगजी को पता चल गया तो वो नहीं छोड़ेगा और हम अच्छे से जानते हैं कि वांगजी इस टाइम कितना पावरफुल है। तभी वैनरुआन कहता है, वैनरुआन गुस्से में उस पर्सन की तरफ देखता है और उसकी गर्दन पकड़ लेता है और कहता है, क्या तुम उस लैन वांगजी से डरते हो? वो पर्सन अपनी गर्दन छुड़ाने की कोशिश करता है। तभी हम देखते हैं अचानक से वेंजुलियो वहां आता है और कहता है, डैड आप क्या कर रहे हैं? तभी अचानक जल्दी से वेंजुलियो अपने वैनरुआन का हाथ उस आदमी के गले से निकालता है। वो आदमी बुरी तरीके से हाँफ रहा था। तभी वैनरुआन कहता है, मैंने जो कहा है वो करो, जाकर समझे तुम? जिस पर वो हूँ कहता है। वहीं हम अब जियांग मेंशन में देखते हैं, जहां हम देखते हैं कि सारी तैयारियां पूरी तरीके से हो चुकी थी। तभी हम देखते हैं अचानक से जियांग चेंग का फ़ोन बजता है। जियांग चेंग जब अपना फ़ोन देखता है, तभी हम देखते हैं जियांग चेंग के बात करता है और फ़ोन रख देता है। तभी वो अचानक जियांग फेमियान के पास जाता है और कहता है, डैड मुझे अचानक से ऑफिस जाना होगा। फेमियान कहते हैं, क्या हुआ है जियांग चेंग? जियांग चेंग कहता है, डैड शायद कुछ ज़रूरी काम है और मुझे एक अर्जेंट मीटिंग के लिए जाना है, बस मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगा, मुझे कुछ पेपर साइन करने हैं। फेमियान कहते हैं, मैं चलूँ तुम्हारे साथ? जियांग चेंग कहता है, डैड मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, मैं उस कंपनी को बहुत टाइम से संभाल रहा हूँ और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा, ऐसा कहते हैं। जिस पर जियांग फेमियान हूँ कहते हैं। फाइनली जियांग चेंग वहाँ से चला जाता है। वहीं हम विंग को देखते हैं। विंग और यानली दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे थे और बहुत खुश हो रहे थे।
तभी हम देखते हैं विंग ज्ञानली जिसका फ़ोन बजता है। यानली कहती है, ठीक है विंग, मैं थोड़ी देर में आती हूँ, जिस पर विंग कहता है। तभी विंग अचानक दूर से बाहर निकल, अपने मेंशन से बाहर निकलता है और बाहर गार्डन में आता है। गार्डन बहुत ब्यूटीफुल था, सब कई तरह के फ्लावर्स थे जिस पर बटरफ्लाईज उड़ रही थी। वो उसे देखकर पूरी तरीके से पागल हो जाता है। वो बस उस प्यारे से गार्डन में घूम रहा था। तभी अचानक उसके एक बटरफ्लाई दिखती है। वो उस बटरफ्लाई को लेने, पकड़ने के लिए दौड़ता है। वो पूरे गार्डन में इधर उधर घूम रहा था। वहीं हम देखते हैं कि चार लोग जो दूर से खड़े हुए उसे देख रहे थे। एक्चुअली उनमें से किसी ने भी जियांग चेंग को देखा ही नहीं था। तभी वो पर्सन कहता है, अच्छा तो ये जियांग चेंग है, इसकी शादी होने वाली है, क्यों ना तुम इसे किडनैप कर लो, ये हमें जल्दी से इसे पकड़ना होगा, कोई हमें देखे उससे पहले। वो चारों विंग के पीछे जाते हैं। विंग जो उस तितली को पकड़ने में बहुत बिजी था, उसे पता ही नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। तभी वो पर्सन अचानक से विंग का मुंह पकड़ते हैं और उसे बेहोश कर देते हैं। वो चारों विंग को उठाते हैं और अपनी कार में डालकर वहां से ले जाते हैं। तभी उसमें एक पर्सन कहता है, तुम्हें नहीं लगता ये ओमेगा कितना ब्यूटीफुल है। तभी दूसरा पर्सन कहता है, सोचना भी मत, तुम नहीं जानते ये जियांग फेमियान का बेटा है, अगर फेमियान को पता चला तो हमें मार डालेगा। हमें तो बस कैसे भी करके इसे जल्दी वैन के पास पहुंचाना है और अपना पैसा लेकर हमें जल्दी से जल्दी ये शहर छोड़कर निकलना होगा। तभी एक पर्सन कहता है, तुम्हें पता है इसकी शादी उस लैन से चैन से होने वाली है और तुम लैन वांग जी को तो जानते ही हो, लैन वांग जी को अगर पता चला तो वो हमें तो क्या हमारी फैमिली के साथ हमें मार डालेगा। वो पर्सन कहता है, जितना जल्दी हो सके हमें बस इसे वैन रोहान को देना होगा, ऐसा कहते हैं और जल्दी से कार चलाने लगते हैं। वहीं अब हम थोड़ी देर बाद का सीन देखते हैं, जहां हम देखते हैं याली जो फ़ोन से फ़ोन बात करके वापस आती है। वो इधर उधर सभी जगह देखती है लेकिन उसे विंग कहीं नहीं दिखता। तभी वो सोचती है शायद विंग गार्डन में होगा, इसलिए वो गार्डन में जाती है, लेकिन उसे विंग कहीं भी गार्डन में नहीं दिखता। लेकिन तभी अचानक उसे गार्डन में विंग का वो ब्रासलेट मिलता है जो उसके हाथ में था और वांग जी ने उसे पहनने के लिए दिया था। जैसे ही वो ब्रासलेट को देखती है वो एकदम शॉक्ड हो जाती है। अचानक से यानली की हार्ट बीट बहुत फास्ट हो जाती है और वो घबराने लगती है। तभी हम देखते हैं वो जल्दी से अपने डैड को आवाज़ देती है। तभी अचानक जियांग फेमियान बाहर आते हैं और कहते हैं, क्या हुआ यानली? यानली कहती है, डैड विंग गायब है।
झांग फेमियान कहते हैं, तुम क्या कह रही हो आली, विंग गायब है, यहीं कहीं होगा, वो अपने रूम में होगा। तभी आली कहती है, नहीं नहीं डैड, मैंने उसे सब जगह ढूंढा, ये देखिए वो उसका ब्रासलेट, वो इस ब्रासलेट को कभी खुद से दूर नहीं करता, लेकिन मुझे ये यहाँ पड़ा मिला और आप देखिए ऐसा लग रहा है जैसे किसी को खींचा गया हो। तभी जांग फेमियान बहुत परेशान हो जाते हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। तभी कहते हैं जल्दी से मुझे वांग जी को बताना होगा। याली कहती ठट ठट ठट, वांग जी को बताएंगे तो आप जानते हैं ना। जांग फेमियान कहते हैं चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन हम अच्छे से जानते हैं अगर हमने वांग जी को नहीं बताया तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, ऐसा कहते हैं। तभी हम देखते हैं कि अचानक से जियांग फेमियान अपना फ़ोन निकालते हैं और वो जल्दी से वांग जी का नंबर डायल करते हैं। वहीं हम देखते हैं वांग जी जो जल्दी से फ़ोन पिकअप करता है। वांग जी कहता है क्या हुआ अंकल? तभी फेमियान कहते हैं वांग जी क्या तुम अभी जियांग मेंशन आ सकते हो? वांग जी कहता है कि क्या क्या हुआ है, आप इतने घबराए हुए क्यों हो? तभी फेमियान कहते हैं वांग जी ज़्यादा बात मत करो प्लीज़, जितना जल्दी हो सके तुम और लैंसी चेन और लैन कुरन जल्दी से यहाँ आ जाओ, ऐसा कहते हैं। तभी वांग जी कहते हैं ठीक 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 है अंकल आप वेट कीजिए, मैं बस थोड़ी देर में पहुँचता हूँ, ऐसा कहता है। वहीं आली जब अपने डैड की तरफ देखती है तभी जैंग फेमियान कहते हैं कुछ भी हो जाए यू को और माँ को पता नहीं चलना चाहिए कि विंग गायब है। अगर माँ और यू को पता चला तो मुझे नहीं पता यू क्या कर बैठेगी, तुम तो जानती हो कि वो विंग से कितना प्यार करती है। जिस पर याली कहती है ठीक है डैड, हम कोशिश करेंगे कि माँ और दादी को इस बारे में कुछ पता न चले। जिस पर फेमियान कहते हैं, वहीं हम देखे हैं फेमियान वांग जी से कहते हैं कि वो जियांग मेंशन ना आकर उनका जो हाउस हाउस है वहाँ मिले। वांग जी जो पूरी तरीके से शौक शौक था, उसका दिल बहुत बेचैन था, उसे बहुत घबराहट हो रही थी। तभी वांग जी अपने रूम से जल्दी नीचे आता है तो सामने लैन कुरन और लैन चैन को देखता है। लैनी भी वहीं थी। तभी वांग जी जो अपनी मोम की तरफ देखता है और वो नहीं चाहता था उसकी मोम को कोई टेंशन हो, इसलिए वो अपने डैड से कहता है डैड और गगा मुझे आपसे कुछ बात करनी है। सिचेन कहते हैं कहो। तभी वांग जी कहता है ये हमारी ऑफिस से रिलेटेड है, तो क्या हम स्टडी रूम में चलें? लैनी गुस्से में कहती है आज तुम्हारी तुम दोनों भाइयों की शादी है और तुम्हें आज भी काम करना है, मुझे समझ नहीं आता तुम दोनों का, तुम बिल्कुल अपने पिता के जैसे हो, समझे? ऐसा कहकर वो गुस्से में वहां से चली जाती हैं। वहीं से चैन कहते हैं वांग जी मुझे सच बताओ आखिर बात क्या है, तुम्हारे चेहरे का रंग इतना उड़ा हुआ क्यों है? वांग जी कहता है गगा मुझे नहीं पता क्या हुआ है, पर अंकल का कॉल आया था, उन्होंने हमें आउट हाउस पे बुलाया है।
किरण लैन कुरैन कहते हैं, क्या आउट हाउस पे? जब बहुत बड़ी मुश्किल आती है तभी हम लोग आउट हाउस पे मिलते हैं, जल्दी करो। तभी लैंसी जैन कहते हैं, पर मॉम। तभी वांग जी कहता है, मॉम को नहीं बताएंगे, हमें पता भी नहीं है कि आखिर हुआ क्या है, पर मुझे लगता है हमें पहले अंकल से मिलना चाहिए, ऐसा कहता है। अभी भी वांग जी की हार्ट बीट बहुत फास्ट हो रही थी, उसे अपने अंदर एक अजीब बेचैनी फील हो रही थी। वो अपने मन में कहता है, क्या विंग ठीक है, ऐसा कहता है और वो अपना फ़ोन निकालता है। तभी सिचैन कहते हैं, वांग जी ये टाइम हमें फ़ोन चेक करने का नहीं है, तुम जल्दी चलो, हमें जल्दी से पहुंचना होगा। जिस पर वांग जी हूँ कहता है। वहीं अब हम एक अंधेरे रूम को देखते हैं, जहां हम देखते हैं एक बहुत छोटा सा कमरा था जिस पर चेयर पर विंग बंधा हुआ था। विंग जैसे ही धीरे धीरे अपनी आईज ओपन करता है तो वो उस डार्क रूम को देखता है। उसे देखकर अचानक से डर जाता है। उसकी हार्ट बीट बहुत फास्ट हो जाती है, उसकी आंखों से आंसू आते हैं और कहता है, मैं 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 कहाँ हूँ, ये कौन सी जगह है और मैं यहाँ कैसे आया, ऐसा कहता है। उसकी बॉडी बुरी तरीके से शिवर कर रही थी। तभी हम देखते हैं अचानक से उस दूर का रूम ओपन होता है और एक पर्सन बाहर आता है। वो पर्सन उसे देखता है और एक स्माइल जैसे ही वो विंग को देखता है वो थोड़ा शॉक्ड हो जाता है। वो कहता है, तुम कौन हो? विंग जो बुरी तरीके से डर जाता है। विंग कहता है, आप कौन है? तभी वैनवान उसकी तरफ देखता है और कहता है, तुम कौन हो? तभी विंग कहता है, मैं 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 वो एक्चुअली वैन रुआन ने जियांग चेंग को देखा है, उसने कभी विंग को नहीं देखा, इसलिए उसे नहीं पता है कि विंग कौन है। तभी वैन रुआन जोर से चिल्लाता है और उन दो लोगों को बुलाता है और कहता है, ये लड़का कौन है? तभी वो पर्सन कहते हैं, सर यही तो जियांग चेंग है। जिस पर वैन रुआन गुस्से में उन दोनों को गर्दन पकड़ता है और कहता है, तुम पागल हो क्या, तुम्हें नहीं पता ये लड़का वैन रुआन जियांग चेंग नहीं है, समझे तुम? वो दोनों बड़ी बड़ी आंखों से वैन रुआन की तरफ देखते हैं। तभी वैन रुआन कहता है, पता नहीं तुम किसे उठा कर लाए हो। जैसे ही विंग ये शब्द सुनता है, विंग कहता है कि क्या ये लोग गग्गा को किडनैप करने वाले थे? विंग अपने मन में कहता है। विंग की पूरी बॉडी शिवर कर रही थी। तभी वैनवान कहता है, तुम कौन हो? विंग जो ज़्यादा हाई वाई कपड़े नहीं पहना था, वो सिर्फ अपने डेली के नाइट सूट में था, इसलिए तभी वो उसकी वैनवान की तरफ देखता है और कहता है, मैं तो वहाँ काम करता हूँ। वैनवान कहता है, क्या? तभी विंग कहता है, हाँ मैं उनके यहाँ काम करता हूँ, वो एक्चुअली मैं तो गार्डन में पौधों को पानी दे रहा था, मुझे नहीं पता मैं यहाँ कैसे आया। वैनवान उन दोनों को गुस्से में देखता है और कहता है, तुम दोनों इडियट्स, पता नहीं किसे पकड़ के लाए हो। तभी वैनवान कहता है, लेकिन अभी तुमने हमारी सारी बातें सुन ली हैं, अगर तुमने कुछ भी गड़बड़ की तो याद रखना हम तुम्हें मार डालेंगे, जिस पर विंग पूरी तरीके से डर जाता है, उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। तभी हम देखते हैं विंग कहता है, सर मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा, प्लीज़ मुझे जाने दीजिए। वैनरान कहता है, सच में तुम्हें लगता है हम तुम्हें जाने देंगे? ऐसा कहता है। विंग जो पूरी तरीके से डरा हुआ था। तभी वैनरान कहता है, वैन चाक और वैन जूलियो कहाँ हैं? तभी एक पर्सन सामने आता है और कहता है, सर वो दोनों तो किसी ज़रूरी काम से बाहर गए हैं। जिस पर वैन रान कहता है, मुझे जब भी इन लड़कों की ज़रूरत होती है पता नहीं ये लड़के कहाँ गायब हो जाते हैं। तभी वैन रान उन दोनों पर्सन से कहता है, इसका ख्याल रखना, ये यहाँ से बाहर नहीं निकलना चाहिए। जिस पर वो पर्सन दोनों हम कहते हैं। वहीं हम देखते हैं वो दोनों पर्सन जो उस डोर के सामने खड़े हो जाते हैं। वहीं विंग जब अब जोर जोर से रोने लगता है और कहता है, वांग जी गग्गा प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, गग्गा आप कहाँ हैं, आप कब आएंगे, प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, ऐसा कहता है। वहीं हम वांग जी को देखते हैं, वांग जी जो सीधा उस जगह पहुंचते हैं जिस आउट हाउस पे जियांग फेमियान ने उसे बुलाया था। जैसे ही वांग जी, लेन कुरेन और लेन सिचेन वहाँ पहुँचते हैं, वो देखते हैं कि वहाँ सिर्फ जियांग चेंग, यानली और जियांग फेमियान थे। जियांग चेंग गुस्से में अपने डैड की तरफ देखता है और कहता है, डैड आपने क्यों विंग को बाहर निकलने दिया? यानली कहती है, जियांग चेंग तुम शांत हो जाओ। तभी अचानक विंग जैसे ही जियांग चेंग लेन लेन वांग जी, लेन सिचेन और लेन कुरेन को देखता है, उसे पता था कि वांग जी को ये सब पता चला तो पता नहीं वांग जी किस तरीके से रिएक्ट करेगा। तभी वांग जी कहता है, क्या हुआ अंकल, आपने हमें क्यों बुलाया? तभी जियांग फेमियान ने गहरी सी सांस लेते हैं और कहते हैं, वांग जी विंग का किडनैप हो गया है। ये सुनकर तो वी वांग जी एकदम शॉक्ड हो जाता है। लैंसी चैन कहते हैं, क्या? तभी जियांग फेमियान जो वांग जी की तरफ, वांग जी गुस्से में कहता है और कहता है, आप क्या कह रहे हैं ये सब कुछ? तभी लियानली कहती है, वांग जी तुम पहले शांत हो जाओ, हमें नहीं पता ये सब किसने किया है, लेकिन मुझे पता है विंग का ये ब्रासलेट मुझे गार्डन में मिला। जैसे ही वांग जी उस ब्रासलेट को ले देखता है, वो जल्दी से यानली के हाथ से वो ब्रासलेट ले लेता है और उसे पकड़ता है और कहता है, विंग ये तो विंग का है, वो मैंने उसे गिफ्ट किया था। तभी वांग जी कहता है, आखिर उसे किडनैप कौन कर सकता है, मैं छोड़ूंगा नहीं जिसने मैं मेरे विंग को टच करने की कोशिश की है। तभी लैंसी चैन कहते हैं, वांग जी तुम रिलैक्स हो जाओ। वांग जी कहता है, गगा मैं कैसे रिलैक्स हो जाऊं, मेरा विंग किडनैप हो गया है। तभी वो गुस्से में जियांग चेंग की तरफ देखता है और उसका कॉलर पकड़ लेता है। ये देखकर सभी एकदम से डर जाते हैं। तभी वांग जी कहता है, तुमने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी ना उसकी कि तुम उसकी ख्याल रखोगे, तुम उसका ख्याल तक नहीं रख पाए, तुम्हारी वजह से मेरा विंग किडनैप हो गया। याद रखना मेरे विंग को कुछ भी हुआ ना तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। जियांग चेंग कहता है, वांग जी। वांग जी जो जियांग चेंग की तरफ बहुत गुस्से में देखता है, जिस वजह से जियांग चेंग भी थोड़ा डर जाता है।
तभी लेंस चैन बीच में आते हैं और कहते हैं, वांग जी तुम साइलेंट हो जाओ, जिस तरीके से हम परेशान हैं तुम देखो जियांग चेंग भी कितना परेशान है। वांग जी जो गुस्से में जियांग चेंग का कॉलर छोड़ देता है, लेकिन वो बहुत गुस्सा था। तभी वो अचानक से फोन फोन निकालता है और शुयांग और वेनिंग को कॉल करता है और कहता है जल्दी से कार निकालो। मुझ शुयांग कहता है क्या हुआ वांग जी? वांग जी कहता है विंग किडनैप हो गया है और मुझे पता है विंग कहाँ होगा, कुछ भी हो जाए लेकिन पता करो कि आखिर वेनरुआन कहाँ है, वो आज मेरे हाथों से मरने वाला है। तभी शुयांग कहता है, फाइनली शुयांग को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि सडनली क्या हो गया। वांग जी जो सीधा उस मेंशन से बाहर निकलता है। सिचैन कहते हैं वांग जी तुम कहाँ जा रहे हो? वांग जी कहता है कुछ भी हो जाए मैं अपने विंग को कुछ भी नहीं होने दूंगा, अगर ये वेनरुआन ने किया है तो वो आज उसका आखिरी दिन होगा, ऐसा कहता है। जिस पर लैन कुरेन कहते हैं वांग जी जो कुछ करना सोच समझ कर करना, विंग उसके पास है। वांग जी कहता है गगा और डैड मैं वादा करता हूँ आज उससे इस बात का बहुत रिग्रेट होगा कि उसने मेरे विंग को किडनैप किया है। वहीं हम विंग को देखते हैं, हम देखते हैं अचानक से वो रूम ओपन होता है। तभी हम देखते हैं एक पर्सन जल्दी से अंदर आता है। विंग उसे देख रहा था। तभी वो पर्सन विंग की तरफ देखता है और कहता है मैं तुम्हें यहाँ से खोल दूंगा, लेकिन तुम्हें जल्दी भागना होगा। तुम्हें पता है वैनरुआन अभी यहाँ नहीं है, उसका कोई भी लोग नहीं है, इसलिए तुम्हें जल्दी से निकलना होगा। विंग कहता है आप कौन है? वो पर्सन कहता है तुम्हें इसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है और तुम्हें बस यहाँ से जल्दी निकलना होगा, ठीक है। तभी विंग कहता है ठीक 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 है, ऐसा कह के वो पर्सन जल्दी से विंग के हाथ खोल देता है। वो और कोई नहीं बल्कि सूसे था जो वांग जी का आदमी है और वेनरुआन के यहाँ काम करता है। तभी हम देखते हैं वांग जी विंग जल्दी से उस रूम से बाहर निकलता है कि तभी हम देखते हैं दो पर्सन, दो बॉडीगार्ड्स जो डोर से अंदर आ रहे थे। तभी अचानक सूसे विंग का हाथ पकड़ता है और उसे खींचकर सीढ़ियों से ऊपर ले जाता है। तभी सूसे देखता है कि वो पर्सन फिर से ऊपर की तरफ आ रहे थे। तभी सूसे जल्दी से विंग का हाथ पकड़ता है और एक रूम देखता है और जल्दी से विंग और सूसे उस रूम में घुस चले अंदर चले जाते हैं। हाँ वही हम देखते हैं जैसे ही विंग जो पूरी तरीके से डरा हुआ था सूसे कहता है तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें यहाँ से जल्दी निकाल दूंगा। जिस पर विंग कहता है पर आप मेरी हेल्प क्यों कर रहे हैं? जिस पर सूसे एक स्माइल करता है और कहता है मैं आपको अच्छे से जानता हूँ, आप सर क्यों ओमेगा हो ना? विंग जो सूसे को देख रहा था, लेकिन जैसे ही विंग अपना फेस दूसरी तरफ करता है वो पूरी तरीके से शॉक्ड हो जाता है। वो देखता है एक लेडी जो बेड पर लेटी हुई थी और उसके मुंह पे मास्क लगा हुआ था। विंग बड़ी बड़ी आंखों से उसकी तरफ देख रहा था। पता नहीं क्यों विंग को उस लेडी के साथ बहुत ही अलग फील हो रहा था। वो जल्दी से उस लेडी के पास जाता है और उसे देखने लगता है। तभी सूसे की नज़र विंग पर पड़ती है। सूसे कहता है विंग तुम क्या कर रहे हो? विंग कहता है आप देखिए ये ये कौन है? तभी सूसे कहता है, मुझे नहीं पता, ये लेडी बहुत टाइम से वेनरुआन के पास है, लेकिन मैंने आज ही इसे देखा है, वो भी इस वजह से क्योंकि हम यहाँ छुपने के लिए आए हैं। तभी हम देखते हैं विंग जो अचानक उस लेडी के हाथ पे अपना हाथ रख देता है। तभी सूसे जो डोर से देखता है और वो कहता है, विंग हमें लगता है हमें चलना चाहिए। विंग जैसे ही मुड़ता है कि अचानक वो लेडी विंग का हाथ पकड़ लेती है। विंग ये देखकर पूरी तरीके से डर जाता है। विंग कहता है, गगा मुझे बचाइए। जब ही सूसे विंग के पास आता है वो देखता है कि उस लेडी ने विंग का हाथ बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था। सूसे तभी उस लेडी से विंग का हाथ छुड़ाने की कोशिश करता है। फिर सूसे कहता है, विंग हमें जल्दी यहाँ से निकलना होगा। लेकिन पता नहीं जब उस लेडी ने विंग का हाथ पकड़ा था तो विंग को बहुत अपनापन फील हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे विंग उस लेडी को जानता हो। उस लेडी के हाथ रखते ही विंग को अपने अंदर एक अलग ही वोमनेस फील हुई थी। वहीं हम देखते हैं कि विंग जो जल्दी से सूसे के साथ बाहर की तरफ निकलता है, लेकिन वो जैसे ही डोर पर पहुंचता है वो फिर से एक बार पीछे मुड़कर देखता है। वो लेडी अभी भी सिर्फ बेहोश थी। तभी सूसे कहता है, चलिए हमें जल्दी यहाँ से निकलना होगा। ऐसा कहकर वो विंग का हाथ पकड़कर उसे जल्दी वहाँ से खींचता है और फाइनली सूसे और विंग दोनों चिपते चिपाते जल्दी उस वैन मेंशन से निकल जाते हैं। तभी हम देखते हैं सूसे विंग को एक कार में बिठाता है और कहता है, आप यहाँ से जल्दी निकल जाइए। विंग कहता है, पर आप। तभी सूसे कहता है, मेरी चिंता मत करो, यहाँ किसी को नहीं पता कि मैं लेन वांगजी का आदमी हूँ। जिस पर विंग कहता है, विंग की आंखों में आंसू थे। तभी सूसे कहता है, मैं सर को पहले कॉल कर देता हूँ, आप जल्दी जाइए। जिस पर विंग कहता है, तभी सूसे अपना फ़ोन निकालता है। वांग जी जैसे ही सूसे का कॉल देखता है वो कहता है, सूसे मैं तुम्हें कब से कॉल कर रहा था। सूसे कहता है, सर आप वो छोड़िए, मैंने पहले ही आपके ओमेगा को यहाँ से निकाल दिया है, वो बस जल्दी से आपके मेंशन पहुँचने वाले होंगे, तो प्लीज़ सर। और सूसे उस कार का नंबर भी देता है जिस पर उसने विंग को बिठाया था। वो कहता है, प्लीज़ सर जल्दी से कार आपके पास आने वाली है। वांग जी एक गहरी सी सांस लेता है और कहता है, थैंक यू सूसे। सूसे कहता है, सर अब आप देख लीजिए। तभी वांग जी कहता है, वेंडवान कहाँ है? सूसे कहता है, मुझे नहीं पता, पर वो किसी काम से बाहर गया है। तभी सूसे कहता है, सर आज आपकी शादी है, मैं चाहता हूँ अपनी शादी एंजॉय कीजिए, उसके बाद वेनरुआन का क्या करना है हम बाद में देखेंगे। जिस पर वांग जी कहता है, ठीक है सूसे, आज मैं उसे छोड़ रहा हूँ, लेकिन जा उसका अंत अब बहुत करीब है। ऐसा कहता है क्योंकि उसने मेरे विंग को टच करने की कोशिश की है।
वहीं हम देखते हैं सुयांग जो वांगजी की तरफ देखता है और कहता है क्या हुआ वांगजी? वांगजी कहता है गाड़ी वापस लो, हमें जल्दी इस नंबर की गाड़ी को ट्रेस करना होगा, विंग उस कार में है। सुयांग कहता है क्या? तभी वांगजी कहता है हाँ, सुसे ने विंग को जल्दी से वहां से निकाल दिया है, ऐसा कहता है। जिस पर सुयांग हूँ कहता है। सुयांग और वेंगन वेनिंग सीधा उस कार को ट्रेस करते हैं। वहीं हम देखते हैं थोड़ी देर में ही वांगजी की कार सीधी उस कार के सामने आकर रुकती है। वो ड्राइवर जल्दी से कार रोकता है। तभी अचानक वांगजी कार से बाहर आता है। विंग जैसे ही वांगजी को देखता है वो शॉक्ड हो जाता है। वो जल्दी कार से निकलता है और दौड़ कर वांगजी के पास जाता है। वांगजी जल्दी से अपनी बाहें खोलता है और विंग इतनी तेज उछलता है कि वो सीधा वांगजी की गोद में जाकर गिरता है और उसे टाइटली हग कर लेता है।